जय हिंद, जय शिक्षक साथियों, welcome back to my channel. जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी हाल ही में NIPUN N I P U N mission का आरंभ हुआ है। N I P U N means national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, जिसका मिशन है कि जो भी पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक स्तर के बच्चे हैं उनमें जो भी बेसिक एजुकेशन उनको प्राप्त होनी है वो उन्हें प्राप्त हो पाए। राष्ट्रीय मूलभूत साक्षरता एवं संख्या ज्ञान मिशन, NIPUN भारत, राष्ट्रीय साक्षरता एवं संख्या ज्ञान दक्षता पहल। इसके अंतर्गत इन्होंने एक विवरणी का एक पुस्तक प्रेषित की है। इस वीडियो में मैं यही पुस्तक आपको दिखाने जा रही हूँ कि इसमें क्या-क्या है। सबसे पहले है विवरणिका, NIPUN भारत विवरणिका 2021। इसमें सबसे पहले है प्रस्तावना। प्रस्तावना जो इसमें आधारभूत शिक्षण बच्चे के भावी शिक्षण का आधार है, ये बताया गया है। बोध के साथ पठन, लेखन, मूलभूत गणितीय प्रश्नों को हल करने के मूलभूत कौशलों को प्राप्त न कर पाने से बच्चा कक्षा तीन के बाद ही पाठ्यचर्या जटिलताओं के लिए तैयार नहीं हो पाता है। इसलिए प्रारंभिक शिक्षण के महत्व को देखते हुए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में उल्लेख किया गया कि हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता 2025 तक प्राथमिक और उससे आगे सार्वभौमिक मूलभूत साक्षरता और संख्या ज्ञान प्राप्त करने की होनी चाहिए। यदि हम सबसे पहले इस महत्वपूर्ण मूलभूत शिक्षण को प्राप्त नहीं कर पाते तो शेष नीति हमारे छात्रों की एक बड़ी संख्या के लिए मुख्य रूप से अप्रासंगिक हो जाएगी। इस दिशा में शिक्षा मंत्रालय द्वारा एक राष्ट्रीय मूलभूत साक्षरता एवं संख्या ज्ञान मिशन की प्राथमिकता पर स्थापना की गई है। मिशन अधिगम के पांच क्षेत्रों, बच्चों को उनकी स्कूली शिक्षा के प्रारंभिक वर्षों में पहुंच प्रदान करना और उन्हें स्कूलों में बनाए रखना, शिक्षक क्षमता निर्माण, उच्च गुणवत्ता एवं विविधतापूर्ण छात्र एवं शिक्षण संसाधनों, अधिगम सामग्री का विकास, अधिगम परिणाम उपलब्धि में प्रत्येक छात्र की प्रगति को ट्रैक करना तथा बच्चों के पोषण और स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य सहित पहलुओं के समाधान पर ध्यान देना होगा। मिशन का उद्देश्य एक सक्षम परिवेश का निर्माण करना है। इस तरह पूरी प्रस्तावना इसमें दी गई है। इसके लिए एफ एल एन मिशन शिक्षा मंत्रालय द्वारा क्रियान्वयन किया जाएगा। सभी राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में राष्ट्रीय, राज्य, जिला, ब्लॉक, स्कूल स्तर पर एक पाँच स्तरीय कार्यान्वयन की व्यवस्था की जाएगी। तो ये सब प्रस्तावना इसमें दी गई है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो मूलभूत साक्षरता को समझना, क्या है मूलभूत साक्षरता? कि स्कूली शिक्षा प्रणाली की सर्वोच्च प्राथमिकता 2026-27 तक प्राथमिक स्तर पर मूलभूत साक्षरता एवं संख्या ज्ञान की सार्वभौमिक प्राप्ति है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इस बात को भी उजागर करती है कि इस समय प्रारंभिक स्तर पर पढ़ रहे बच्चों की बड़ी संख्या ने मूलभूत साक्षरता एवं संख्या ज्ञान को प्राप्त नहीं किया है। एन ई पी 2020 आगे इस बात को भी दोहराती है कि इस का तत्काल समाधान ज़रूरी है ताकि मूलभूत शिक्षण को स्कूलों में ही पूरा किया जा सके, जिससे सभी छात्रों को गुणवत्तापरक शिक्षा प्राप्ति के अवसर मिल सकें। सभी बच्चों के लिए मूलभूत साक्षरता और संख्या ज्ञान प्राप्त करना एक महत्वपूर्ण राष्ट्रीय मिशन बन जाना चाहिए। तो इसके आगे अब हम बढ़ते हैं तो इसमें ये दिया गया है कि मूलभूत साक्षरता, संख्या ज्ञान कार्यान्वयन संबंधी दिशा निर्देश तदनुसार निम्नलिखित मुख्य पहलुओं पर ध्यान देते हैं। पहला मुख्य बिंदु है मूलभूत भाषा और साक्षरता समझ। इसमें मौखिक भाषा विकास, पठन बोध, चित्रकारी की अवधारणा, लेखन, स्मरण शक्ति, ध्वनि बोध, डिकोडिंग, निर्बाध पठन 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 के प्रति झुकाव की आदत। दूसरा बिंदु है मूलभूत संख्या ज्ञान और गणित कौशल। इसमें प्रारंभिक गिनती अवधारणा, संख्या क्रम को गिनना और समझना, संख्या और संख्या संबंधी गणितीय कार्य, गणितीय विधि में दक्षता के लिए ज़रूरी परंपरा को सीखना, आकार और स्थानिक समझ, मापन पद्धति, डाटा का रखरखाव और गणितीय संप्रेषण। गणितीय संप्रेषण के अंतर्गत अपने दैनिक जीवन के कार्यकलापों में साधारण डाटा जानकारी को इकट्ठा करना, प्रस्तुत करना और उसकी व्याख्या करना। इसके बाद क्षमता आधारित अधिगम परिणामों की दिशा में बढ़ना, ये तीसरा मुख्य पहलू है। बच्चों को मौजूदा स्तर में योग्यता हासिल करने पर ही अगली कक्षा में भेजा जाए, ना कि आयु को देखकर। स्पष्ट और मापनीय अधिगम परिणामों को परिभाषित किया गया है, जो क्षमता अर्जन का मार्ग है। विकासात्मक लक्ष्य एक, बच्चे अच्छा स्वास्थ्य और स्वच्छता बनाए रखें। विकासात्मक लक्ष्य दो, बच्चों का संप्रेषण प्रभावी हो। विकासात्मक लक्ष्य तीन, बच्चे काम से जुड़े रहने वाले शिक्षार्थी बने और अपने निकटतम परिवेश से जुड़े रहें। चौथा पहलू है शिक्षण अधिगम, बच्चे के अधिगम पर फोकस करना। भारत में हमारे पास बड़ी संख्या में बच्चे हैं जो पहली पीढ़ी के शिक्षार्थी हैं और उनके घरों में साक्षरता या संख्या ज्ञान का माहौल नहीं है, इसलिए शिक्षकों को ध्वनियों के बारे में शिक्षक शिक्षित करने और अलग ध्वनियों को पहचानने और दृश्य बोध कराने और दृश्य से जुड़े सभी विकास पर ध्यान केंद्रित करना होगा। इसमें समान ध्यान, सम्मान और समान अधिगम अवसर प्रदान करके बालकों और बालिकाओं की ओर से समान और उचित अपेक्षाएँ रखना, बिना किसी लैंगिक पक्षपात की किताबें, चित्र, पोस्टर, खिलौने, सामग्री, अन्य गतिविधियों का चयन करना, शिक्षार्थियों से बात करते समय या कक्षा में पढ़ाते समय लैंगिक पक्षपात वाले कथन का इस्तेमाल ना करना, ऐसी कहानियाँ, कविता, गीत, गतिविधि और सहायक सामग्री का चयन करना जो विशेष आवश्यकता वाले बच्चों सहित लड़कियों और लड़कों को ऐसी भूमिकाओं में दर्शाती हूँ जैसे सभी व्यवसायों में पुरुष और महिलाओं की भूमिका रहती है। शिक्षार्थियों को उनकी ऐसी अभिरुचि का अनुसरण करने के लिए प्रोत्साहित करना जो उन्हें आत्मविश्वास, आत्मनियमन, कार्य पर दृढ़ता और अच्छी कार्य आदतों के कौशल को विकसित करने में सक्षम बनाती हैं। खिलौना आधारित शिक्षा शास्त्र और अनुभवात्मक अधिगम का उपयोग करना। अगला पहलू है अधिगम मूल्यांकन। इसके अंतर्गत मूलभूत शिक्षा क्षमता, शारीरिक विकास, मानसिक परिपक्वता और मूल्यों के विकास की अवधि का एक महत्वपूर्ण चरण है। मूल्यांकन का प्राथमिक उद्देश्य एफ वाई एल वन से एफ वाई एल सिक्स, तीन से नौ वर्ष की आयु वर्ग तक प्रत्येक बच्चे को अधिगम से सहायता प्रदान करना और मार्गदर्शन करना है। अतः विभिन्न तकनीकों का उपयोग करके बच्चों की प्रगति को ट्रैक करने के लिए समग्र और उद्देश्यपूर्ण मूल्यांकन महत्वपूर्ण है, जिससे उनकी सहायता की जा सके। मूल्यांकन में बच्चों के सामर्थ्य, आवश्यकता और रुचि और प्राथमिकताओं की पहचान करना, बच्चे के प्रदर्शन को बेहतर बनाने में उसे पहलुओं, पहलों के माध्यम से मजबूत बनाना, मुद्दों और समस्या विषयों को हल करने में सहयोग करना, अधिगम अंतराल और अधिगम में कठिनाइयों की शीघ्र पहचान करना। स्कूल आधारित मूल्यांकन यानी कि S B A school based assessment पर तनाव मुक्त होना चाहिए। मुख्यतः विविध अनुभवों और गतिविधियों में बच्चे के प्रदर्शन के आधार पर गुणात्मक अवलोकन के माध्यम से होना चाहिए। एस बी ए के साधनों और तकनीकों में शामिल है अवलोकन का उपयोग, स्वयं मूल्यांकन और सहकर्मी का मूल्यांकन और पोर्टफोलियो का उपयोग। इसके अलावा समग्र विकास कार्ड के रूप में बच्चों की वृद्धि और विकास के सभी आवश्यक पहलुओं पर उनका मूल्यांकन संकलित किया जाना चाहिए। एचपीसी की कुछ विशेषताएं हैं, जैसे कि पहले किसी विषय क्षेत्र में एकल स्टोर या लेटर ग्रेड ना देकर अलग अलग रिपोर्टिंग प्रदान करना। समग्र प्रगति में अनेक अद्वितीय दक्षताओं के बारे में बताया जाता है जो केवल अकेडमिक नहीं है। इस तरह ये इनकी कुछ विशेषताएं हैं, ये आप पढ़ सकते हैं। इसका PDF मैं आपको दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बड़े पैमाने पर मानकीकृत मूल्यांकन करना है। इसके बाद शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की क्या भूमिका है। बच्चे तब ज़्यादा सीखते हैं जब उन्हें कक्षा में बात करने और चर्चा करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। गतिविधियों जैसे कि मिलजुल कर दोहराना, ब्लैक बोर्ड से कॉपी करना, बार बार मशीनी तरीके से किया जाता है। इससे बच्चे सीख नहीं पाते, बच्चे रुचि खो देते हैं और उनका जो कार्य ध्यान है वो कम हो जाता है, यानी कि टाइम ऑन टास्क कम हो जाता है। इसके लिए बच्चे को ध्यान देने के लिए हमें शिक्षकों को प्रेरित करना है। यदि अधिगम प्रक्रिया में आनंद अथवा मनोरंजन का कोई भाव ना हो तो बच्चे ध्यान नहीं देते, बच्चे पढ़ाई में रुचि नहीं लेते। शिक्षकों को उन बच्चों को अतिरिक्त सहायता प्रदान करनी है जो पिछड़ रहे हैं। बच्चों के कौशल और अवधारणा विकास की जांच के लिए कंटेंट्स की बजाय परीक्षाओं से शिक्षण मूल्यांकन पर आधारित ध्यान देना। बच्चे अनौपचारिक गणितीय सोच के साथ स्कूल में दाखिला लेते हैं क्योंकि वे वास्तविक जीवन में सरल समस्याओं को हल करते हैं, इसलिए कक्षा में गणित सीखने को बच्चे के बाहरी स्कूली अनुभवों के साथ जोड़ा जाना चाहिए। इस तरह के उन्होंने पॉइंट्स दिए हैं। एस सी आर टी और डाइट के माध्यम से भी शैक्षणिक सहायता मिलेगी। आगे देखते हैं कि इसके बाद इन्होंने क्या कहा है। दीक्षा डिजिटल संसाधनों की डिपॉजिटरी, इससे भी बच्चों का जो है मार्गदर्शन किया जा सकता है। अभिभावक और सामुदायिक सहभागिता बहुत आवश्यक है। ये सारी PDF आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप पढ़ सकते हैं डाउनलोड करके।
स्कूल की तैयारी और स्कूल की तैयारी का मॉड्यूल क्या है, इसके बाद इसमें ये दिया गया है। इसके बाद इसमें ये राष्ट्रीय मिशन पहलू और दृष्टिकोण, ये ग्यारहवां बिंदु था इनका। फिर बारहवां बिंदु है मिशन की रणनीतिक योजना। तेरहवां बिंदु है मिशन कार्यान्वयन में विभिन्न हितधारकों की भूमिका। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, केंद्रीय विद्यालय संगठन, राज्य शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद, जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थान, जिला शिक्षा अधिकारी, खंड शिक्षा अधिकारी, ब्लॉक संसाधन केंद्र, क्लस्टर संसाधन केंद्र, मुख्य शिक्षक शिक्षक, गैर सरकारी संगठन, सिविल सोसाइटी, स्कूल प्रबंधन, समुदाय, स्वयंसेवक, निजी स्कूल। उसके बाद है निगरानी और सूचना प्रौद्योगिकी ढांचा, फिर मिशन की स्थिरता। इसके बाद आता है आपका अनुसंधान, मूल्यांकन और दस्तावेजीकरण के लिए जो भी आवश्यकताएँ हैं इसमें सब दी गई हैं। लक्ष्य सूची, इसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि बाल वाटिका या आयु पाँच से छः के लिए अलग लक्ष्य सूची है। इसके बाद कक्षा एक या आयु छः से सात के लिए अलग लक्ष्य सूची है। और इसके बाद आयु वर्ग सात से आठ यानी कक्षा दो के लिए अलग लक्ष्य सूची है। और इसके बाद आता है आपका आयु वर्ग आठ से नौ कक्षा तीन के लिए अलग लक्ष्य सूची है। और लक्ष्य सूची बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.